मैंने अभी दो दिन पहले आप सबको बताया था कि कैसे आरोपी ने कुछ लोगों की मदद से केस को झूठा बनाने की कोशिश की। कुछ लोगों ने उसका साथ दिया, जिसमें कुछ हद तक पुलिस भी शामिल रही, इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर। मैं एक बात और आप सबको बताना चाहता हूँ, क्योंकि अब इन सब की सच्चाई सामने निकल आई है और इन सबको एक्सपोज होने का डर है। पहले भी इन्होंने बहुत बार जो लड़की की मम्मी है उसको डराया है, धमकाया है, पुलिस के द्वारा भी दबाव बनवाया गया है कि ये अपने स्टेटमेंट बदल दें। कुछ दिन पहले उस जो उस आरोपी का एक झूठा गवाह है गीताराम, उसने लड़की की मम्मी को रास्ते में रोककर ये कहा था कि या तो अपनी शिकायत वापस ले लो, नहीं तो तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा। तो अब यदि कुछ भी लड़की को, उसकी मम्मी को, उसके भाई को, उसकी बड़ी बहन को, इनको यदि कुछ भी हो जाता है, क्योंकि घर पर मम्मी और वो लड़की अकेले रहती हैं, और जानबूझकर ये लोग, जो उसका गवाह है एक झूठा किशन लाल, ये जानबूझकर उस आरोपी को बुलाते हैं, रास्ते में बैठाते हैं, जिधर लड़की की मम्मी, लड़की का मम्मी, लड़की का आना जाना होता है मार्केट की तरफ, उस तरफ उसको बैठा के रखते हैं ताकि एक डर बना रहे। तो यदि कुछ भी लड़की को, लड़की की मम्मी को, उसके भाई को, उसकी बड़ी वाली बहन को इस दौरान यदि कुछ भी हो जाता है, क्योंकि ये पूरा डराने की और कुछ भी गलती कर सकते हैं, यदि इस दौरान कुछ भी होता है तो इसका जिम्मेदार इन्हीं लोगों को समझा जाए, आरोपी को, उसके जो दो झूठे गवाह हैं गीताराम किशन लाल को, उसका <clears throat> Gitaram के पिता अमरनाथ को, उसकी जो तीन बीच वाली लड़कियां हैं जिन्होंने भी इसमें साथ दिया है झूठा बनाने में, और किरण और जो छोटी वाली लड़की है प्रियंका, इन दोनों के पति को, इन्हीं को जिम्मेदार शामिल, इन्हीं को जिम्मेदार माना जाए। और इसमें सरपंच भी शामिल हो सकता है, क्योंकि सरपंच ने आज तक सारा काम एक तरफा किया है। उसने पूरा स्टार्टिंग से आरोपी का साथ दिया है, हर जगह वो आरोपी के साथ खड़ा रहा है। एक बार भी उसने लड़की या लड़की की मम्मी से बात नहीं की या उसके भाई से ये जानने की कोशिश नहीं की कि क्या हुआ। शुरू से वो आरोपी के साथ एक तरफा खड़ा रहा है। एडीआर की जब सुनवाई हुई थी, जिसमें केवल पति पत्नी को बुलाया जाता है, वहां पर भी सरपंच दो से तीन लोगों को लेकर साथ खड़ा हुआ था। तो वो एक तरफा रहा है और यदि कुछ भी होता है तो उसको भी जिम्मेदार माना जाए।